हेलो my CBSE champion बच्चों, आपका स्वागत है SANKALP BHARAT Foundation YouTube platform पे। और साल भर तक जिस एग्जाम के लिए पढ़ रहे थे वो एग्जाम आ चुका है। जी हाँ, साइंस का बोर्ड एग्जाम आपका 2 मार्च को है और आप इस समय अगर वीडियो देख रहे हैं तो आप बोर्ड एग्जाम के लिए जरूर पढ़ रहे होंगे। और ये बहुत ज़रूरी है कि हम बोर्ड एग्जाम में डायग्राम को भी कवर करके जाएं, तो इसीलिए मैंने यानी आपके राघवेंद्र सर ने पहले ही प्लान कर लिया था कि इंपॉर्टेंट Physics के डायग्राम और इंपॉर्टेंट बायो के डायग्राम्स का मैं 2 वीडियो चैनल पे अपलोड करूं, ताकि ये बच्चे पढ़कर उसको समझ ले और इंपॉर्टेंट डायग्राम पढ़ के जाए, ताकि उनका डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन सही जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज का जो वीडियो है वो फोकस करेगा Physics के सारे इंपॉर्टेंट डायग्राम। Physics के 4 चैप्टर हैं और इन चारों चैप्टर में जो इंपॉर्टेंट रे डायग्राम है उन पर हम एक बार गौर फरमा लेते हैं, क्या-क्या क्वेश्चन बन सकता है और कौन सा डायग्राम ज्यादा इंपॉर्टेंट है, किस डायग्राम में क्या समझने की चीज है। आइए इस वीडियो में पूरा पढ़ेंगे, है ना। सेम इसी फॉर्मेट पे मैं इंपॉर्टेंट वन शॉट लाऊंगा डायग्राम का, वो भी बायो के। तो बायो के सारे डायग्राम एक वीडियो में और Physics के सारे डायग्राम आप इस वीडियो में मिल ही जाएंगे। तो ये दोनों वीडियो जरूर देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो Physics में चैप्टर आता है वो है आपका लाइट। ठीक है, अब लाइट जो है, लाइट में रे डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहां आप देख पा रहे हैं कि रे डायग्राम की जब बात आती है तो सबसे पहले हम रिफ्लेक्शन पढ़ते हैं इस चैप्टर में। रिफ्लेक्शन होता है मिरर से, तो स्फेरिकल मिरर में कुछ रूल फॉलो करने हमारे जरूरी हैं ताकि हम रे डायग्राम बना सकें। तो वो 3 रूल आपको ध्यान रखना है यहां, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। पहला रूल क्या है, ये रहा पहला रूल। पहला रूल ये कहता है कि अगर आप प्रिंसिपल एक्सिस के फोकस से पास करती हुई कोई रे को, चाहे वो कॉनकेव हो चाहे वो कॉन्वेक्स हो, है ना, जैसा कि आप यहां देख पा रहे हैं कि ये रे कहां से पास हो रही है, फोकस से। तो रिफ्लेक्शन के बाद ये कौन सा मिरर है, ये कॉनकेव मिरर है, और ये कौन सा मिरर है, कॉन्वेक्स मिरर है। तो वो रे जो फोकस के से गुजर रही है या फोकस की तरफ जा रही है, आप ध्यान से देखिए, वो रे हमेशा रिफ्लेक्शन के बाद क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी। क्या हो जाएगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस हो जाएगी। ये रूल आपको ध्यान रखना है। तो अगर जब भी आप रे डायग्राम बनाएं तो रे डायग्राम में यह ध्यान रखें कि अगर आप रे डायग्राम में इंसिडेंट रे को फोकस से पास करा रहे हैं या फोकस की तरफ ले जा रहे हैं तो रिफ्लेक्शन के बाद वो रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। ये पहला रूल है, ठीक है। फिर स्फेरिकल मिरर में रे डायग्राम बनाने का दूसरा रूल क्या है, दूसरा रूल ये है कि जो भी रे, इंसिडेंट रे जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से, जैसा कि यहां देख पा रहे हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर है, तो जो रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होगी वो रिफ्लेक्शन के बाद उसी रास्ते पर वापस लौट जाएगी, यानी अपने पाथ को रिट्रेस करेगी। और ऐसा क्यों होता है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहां एंगल आई बन रहा है तो एंगल are भी बनेगा। एंगल आई जीरो क्योंकि जीरो क्यों? क्योंकि ये जो मिरर का सरफेस है उस पर ये परपेंडिकुलर इंसिडेंट हो रही है, तो नॉर्मल के साथ जो एंगल अगर आप देखेंगे तो वो जीरो बन रहा है, और एंगल are भी जीरो तभी बनेगा जब ये वापस लौट जाए। तो क्योंकि ये परपेंडिकुलर इंसिडेंट हो रही है इसीलिए जैसे आई थी उसी रास्ते पर वापस लौट जाती है। तो सी से पास होने वाली लाइट रे सी से ही वापस गुजरती है, चाहे वो कॉनकेव मिरर हो या कॉन्वेक्स मिरर हो। देखिए यहां भी ध्यान से देखिए, ये जो रे जा रहा है ये किसके तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है? तो कॉन्वेक्स मिरर का ये रहा सेंटर ऑफ कर्वेचर, तो ये इंसिडेंट रे ऐसा लग रहा है कि वो सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ जा रही है, तो यहाँ रिफ्लेक्शन के बाद वो वापस इसी रास्ते पर वापस लौट जाएगी। ये दूसरा रूल है। तीसरा रूल क्या है? वो लाइट रे जो मिरर पे ऑब्लिकली इंसिडेंट हो रही है, ऑब्लिकली का मतलब कि कुछ एंगल बना के, प्रिंसिपल एक्सिस से कुछ एंगल बनाकर, ठीक है। तो जो रे लाइट रे ऑब्लिकली इंसिडेंट हो रही है वो रिफ्लेक्शन के बाद ऑब्लिकली ही आपकी रिफ्लेक्ट होकर वापस लौट जाएगी, और ये आपका एंगल आई और एंगल are हमेशा बराबर होगा, चाहे वो कॉनकेव मिरर हो या कॉन्वेक्स मिरर हो। ये आपका तीसरा रूल है। और इन्हीं तीन रूल को फॉलो करके हम क्या करते हैं, रे डायग्राम बनाते हैं। रे डायग्राम बनाते समय कम से कम दो रे लेने की जरूरत पड़ती है, दो रे को मिलाने से आपका इमेज बन जाता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो ये तो पहला डायग्राम हो गया। अब इसी रूल को फॉलो करके कॉनकेव या कॉन्वेक्स मिरर में हम रे डायग्राम बनाते हैं। तो यहां आप देख पा रहे हैं image formation by concave mirror. अब कॉनकेव मिरर में छह केसेस हैं। ये पहला केस जहां ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पर है, तो हमने क्या पढ़ा था कि इंफिनिटी से आने वाली लाइट रे जो पैरेलल होगी वो रिफ्लेक्शन के बाद कहां से पास होगी, फोकस से। जो फोकस से जा रही है वो रिफ्लेक्ट होकर पैरेलल हो जाएगी, और जो पैरेलल है वो रिफ्लेक्ट होकर फोकस से पास होगी। तो ये वाली भी फोकस पे गई, ये वाली भी रिफ्लेक्ट होकर फोकस पे मिली, तो दो लाइट रे, कम से कम दो लाइट रे मिली तो यहाँ इमेज बनेगा। तो ये सचमुच में लाइट रे के मिलने से बन रहा है, तो ये आपकी कौन सी इमेज होगी बताइए, कौन सी इमेज होगी? ये रियल इमेज होगी। ठीक है, सेकंड केस, जब ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे नहीं है, ऑब्जेक्ट कहाँ है, बियॉन्ड सी है, सेकंड केस। तो यहां भी आपको दो रे चाहिए इमेज बनाने के लिए, एक रे ये हो गई, पैरेलल है तो फोकस से पास होगी, और अभी आपने रूल पढ़ा था तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से जा रही है वो वापस लौट जाएगी। तो ये जब वापस लौटेगी तो यहां से मिली और ये लेट लाइट रे ऐसे जा रही है, तो ये दोनों लाइट रे यहां इस पॉइंट पे मिल रही है, तो इस पॉइंट पे क्या बन गया, इमेज बन गया। ठीक है, थर्ड केस, अब ऑब्जेक्ट कहाँ है, सी पर, तो इमेज भी कहाँ बन रही है, रियल इमेज सी पे बन रही है। यहां भी आपको दो रे चाहिए, तो एक रे हम सीधे ले गए तो ये फोकस से पास होगी, और एक जो फोकस से ले गए थे वो पैरेलल हो जाएगी। अब ये दोनों लाइट रे यहां मिली तो यहां क्या बन गई, इमेज बन गई। तो आपने क्या सीखा कि जो हमने रूल पढ़ा था पिछले केस में, ये तीन रूल, इन्हीं रूल को तो फॉलो किया जा रहा है रे डायग्राम बनाते समय। तो ये रूल बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ठीक है। फोर्थ केस, जब ऑब्जेक्ट कहाँ हो, ऑब्जेक्ट आपका सी और एफ के बीच में हो, तो यहां भी दो लाइट रे, एक लाइट रे जो पैरेलल थी वो फोकस से पास हुई, और जो सेंटर ऑफ कर्वेचर, अब सेंटर ऑफ कर्वेचर ये है ना, तो जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से दूर जा रही थी तो वो रिफ्लेक्ट होकर भी तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से के पास आएगी, है ना। जिसका आना जाना सेंटर ऑफ कर्वेचर से होना है, तो अगर दूर जा रही थी तो यहाँ रिफ्लेक्ट होगी, परपेंडिकुलर इंसिडेंट हुई तो टकरा कर वापस लौटेगी, और ये दोनों लाइट रे यहाँ मिलेगी तो यहाँ क्या बनी, इमेज बनी, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट, फिर आता है फिफ्थ केस, जब ऑब्जेक्ट कहाँ हो, ऑब्जेक्ट फोकस पे हो, तो फोकस पे है तो एक लाइट रे आपको फिर से पैरेलल निकालना है, पैरेलल वाली कहाँ से जाएगी, फोकस से, और जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से दूर जा रही थी वो रिफ्लेक्ट होकर वापस सेंटर ऑफ कर्वेचर से गुजरेगी। अब ये दोनों लाइट रे क्या है, पैरेलल, तो ये कहीं दूर इंफिनिटी पर इमेज बनाएंगी, है ना। तो ये आपका पांचवा केस है, रियल इमेज बनेगा लेकिन बहुत दूर बनेगा और आ, बहुत बड़ा बनेगा। और फिर आखिरी केस, सिक्स्थ केस, जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब ऑब्जेक्ट आपका पोल और फोकस के बीच में हो, तो अभी तक सारे मिरर जो इमेज बना रहे थे, मतलब जो कॉन्केव मिरर सारी इमेजेस बना रहा था वो रियल था, लेकिन जब आखिरी केस आता है तो कहानी पलट जाती है। कैसे? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है क्योंकि यहां कुछ अलग हो रहा है। पोल और फोकस के बीच में आपने ऑब्जेक्ट रखा तो देखो ये लाइट रे जो ऑब्लिकली इंसिडेंट हुई थी, रूल हमने पढ़ा था, तीसरा रूल याद आया कि जो ऑब्लिकली इंसिडेंट होगी वो ऑब्लिकली ही रिफ्लेक्ट होकर चली जाएगी, ऐसा आपने अभी पढ़ा था। देखो ये वाला केस, तो एक लाइट रे हमने ऐसे गुजारा और दूसरी लाइट रे जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से अवे जा रही है तो वो वापस सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ जाएगी। तो अब आप ही बताइए ये दो लाइट रे कभी इधर मिलेंगी? नहीं मिलेंगी, क्योंकि इनके बीच का गैप बढ़ता जा रहा है। लेकिन इनको पीछे बढ़ाने पर ऐसा लग रहा है कि किसी एक पॉइंट से ये दोनों लाइट रे निकल रही है, तो यहां लग रहा है सचमुच में लाइट रे मिल नहीं रही है, तो यहाँ जो इमेज बनेगा वो वर्चुअल होगा। तो अभी तक पांचों केस में रियल इमेज बन रहा था, लेकिन यहाँ कैसी इमेज बनी, वर्चुअल इमेज बनी। तो यही स्पेशल केस है कि कॉनकेव मिरर वर्चुअल इमेज बनाता है, लेकिन सिर्फ तभी जब ऑब्जेक्ट पोल और फोकस के बीच में हो, और वर्चुअल इमेज को हमेशा डॉटेड लाइन से दिखाना है।
लेकिन आप रियल इमेज देखो, रियल इमेज कैसे दिखाया जा रहा है, सॉलिड लाइन से। ये देखो सॉलिड लाइन से, है ना। तो अगर आपको रियल इमेज दिखाना है तो सॉलिड लाइन का यूज कीजिए, वर्चुअल इमेज को दिखाना है तो डॉटेड लाइन का यूज कीजिए। ये रियल इमेज के लिए है और ये वाला तरीका वर्चुअल इमेज के लिए, इसीलिए यहाँ देखो डॉटेड लाइन से दिखाया गया है, ठीक है। तो ये कॉन्केव मिरर का इमेज फॉर्मेशन का केस है। अब कॉन्वेक्स मिरर की बात करें तो यहाँ दो ही केस हैं बस। पहला केस जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे होगा तो पैरेलल लाइट रे आपने पढ़ा है, अगर पैरेलल लाइट रे आएंगी, ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर है, तो उससे आने वाली लाइट रे हमेशा पैरेलल प्रिंसिपल एक्सिस के क्या होंगी, पैरेलल होंगी, और वो रिफ्लेक्ट होंगी तो कहां से, या तो फोकस से पास होती या फोकस से पास होती हुई फोकस से आती हुई नजर आती। तो यहां रिफ्लेक्ट होकर ऐसे चली गई, लेकिन ऐसा लग रहा है कि ये किसी एक पॉइंट से दोनों लाइट रे निकल रही हैं, तो उस पॉइंट को हम क्या कहेंगे, फोकस कहेंगे। तो यहाँ इमेज कहाँ बनी, फोकस पे बनी। कैसी बनी, वर्चुअल बनी, छोटी बनी। और दूसरा केस कि जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे ना हो, इन्फिनिटी के अलावा कहीं भी हो, तो यहां आप देख पा रहे हो कि एक पैरेलल लाइट रे आई और ऐसे रिफ्लेक्ट होकर फोकस से अवे जा रही है, मतलब फोकस से आती हुई नजर आ रही है, और जो सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ जा रही थी वो रिफ्लेक्ट होकर वापस अपने रास्ते पर वापस लौटेगी। तो ऐसा लग रहा है कि ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से आ रही है, ठीक है। अब इन दोनों लाइट रे को मिलाने पर यहां आपकी इमेज बन जा रही है जो कि वर्चुअल है, ठीक है। क्लियर हो गई। तो यहां भी रूल फॉलो हो रहा है। चलिए आगे चलते हैं। अब बात आती है साइन कन्वेंशन की। तो स्फेरिकल मिरर में साइन कन्वेंशन जो है वो लेंस में भी वही साइन कन्वेंशन फॉलो होता है, बस अंतर यह है कि स्फेरिकल मिरर में जो डिस्टेंस मेजर करते हैं वो पोल से मेजर करते हैं, लेंस के केस में पोल नहीं होता, ऑप्टिकल सेंटर होता है, ठीक है। अब साइन कन्वेंशन ये कहता है कि हमेशा हम ऑब्जेक्ट को किधर रखते हैं, मिरर के लेफ्ट रखते हैं, ठीक है, हमेशा। तो ऑब्जेक्ट को लेफ्ट रखेंगे तो ऑब्जेक्ट से जो लाइट आएगी वो लेफ्ट से राइट आएगी, और लेफ्ट से राइट डायरेक्शन को हम क्या लेंगे, पॉजिटिव लेंगे। जब भी कभी डायरेक्शन मेजर होगा लेफ्ट से राइट, यानी राइट डायरेक्शन में जो भी डिस्टेंस मेजर होगा वो पॉजिटिव होगा। लेकिन फिर आपको ये ध्यान रखना है कि शुरुआत कहां से करेंगे डिस्टेंस को मेजर करने की, तो शुरुआत आपकी हमेशा पोल से होगी, पोल से राइट कि पोल से लेफ्ट। तो यानी स्टार्टिंग यहीं से करनी है, है ना। ऐसा मत कर लेना, यहां अक्सर गलती हो जाती है बच्चों से। बच्चों से गलती क्या होती है पता है, जैसे मान लो कि यहां मैंने ऑब्जेक्ट रख दिया, ये क्या है, ऑब्जेक्ट। तो पोल, पोल से अब मैं इस ऑब्जेक्ट की क्या मेजर कर रहा हूं, डिस्टेंस। तो कई बार डिस्टेंस लोग यहां से ऐसे मेजर करेंगे, ठीक है, तो ये गलत है। शुरुआत आपको कहां से करनी है, पोल से करनी है। आपने पोल से नहीं की तो आपका आंसर गलत हो गया।
बात समझ में आई? आपका आंसर क्या हो गया? गलत हो गया। तो जैसे ये ऑब्जेक्ट है तो आपको पोल से शुरू करना है और पोल से आप पहुंचे ऑब्जेक्ट के पास, ठीक है। अब आप पोल से किधर गए? राइट साइड, यानी डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट लाइट के डायरेक्शन में। इंसिडेंट राइट किधर जा रही है? राइट साइड। आप भी उसी साइड राइट साइड गए, तो फिर ये डिस्टेंस क्या होगा? पॉजिटिव। और अगर यही पोल से आप लेफ्ट डायरेक्शन में मेजर करते तो ये डिस्टेंस क्या होता? निगेटिव। अब आप बताइए, ऑब्जेक्ट को हमेशा लेफ्ट रखना है ना, तो पोल से ऑब्जेक्ट जाने के लिए ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस हमेशा लेफ्ट साइड होगी, तो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस हमेशा क्या लेंगे? माइनस लेंगे। बात समझ में आई? इसीलिए यू का साइन हमेशा माइनस होता है। क्यों माइनस होता है? क्योंकि ऑब्जेक्ट को हम हमेशा मिरर के सामने रखते हैं, तो मिरर के पोल से आपको लेफ्ट जाना पड़ेगा तब ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस मिलेगी, और लेफ्ट जाते ही आपका साइन क्या हो जाएगा? माइनस। क्लियर? और, और क्या ध्यान रखना है कि ये जो प्रिंसिपल एक्सिस है, ये जो प्रिंसिपल एक्सिस है इसके ऊपर जो भी डिस्टेंस होगी उसको पॉजिटिव लेंगे। जैसे यहाँ ऑब्जेक्ट है तो ये, ये डिस्टेंस क्या हो गई? ऑब्जेक्ट की हाइट, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। तो ये प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर है, इसीलिए हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट क्या लोगे? प्लस लोगे। और अगर इमेज नीचे बनेगी तो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे जो भी डिस्टेंस मेजर की जाती है उसे माइनस लेते हैं, तो ये हाइट आपकी क्या होगी? माइनस। लेकिन अगर वही इमेज ऊपर बनती तो फिर उस इमेज का हाइट क्या लेंगे? प्लस लेंगे, क्योंकि ऊपर जो भी कुछ होगा वो प्लस में होगा, और जो भी इमेज नीचे बनेगी या उसका नीचे जो भी कुछ बनेगा उसका साइन हमेशा माइनस होगा। किसके नीचे, किसके ऊपर? प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर पॉजिटिव, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे निगेटिव। पोल के राइट पॉजिटिव, पोल के लेफ्ट निगेटिव। बात समझ में आ गई? तो ऑब्जेक्ट के केस में हमेशा आप यही पाओगे कि ऑब्जेक्ट का जो डिस्टेंस है वो माइनस में, और ऑब्जेक्ट की जो हाइट होती है, क्योंकि ऑब्जेक्ट को हमेशा हम प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर रखते हैं, तो ऑब्जेक्ट की हाइट हमेशा प्लस में होती है। बात समझ में आ गई? चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट डायग्राम पे। अब लेंस के केस में आपको रूल याद रखना है कि लेंस के केस में इमेज बनाने के क्या रूल है। तो यहां भी तीन रूल है कि पहला रूल, पहला रूल क्या कहता है कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जो भी लाइट रे होगी रिफ्रैक्शन के बाद, अब लेंस में तो रिफ्रैक्शन होता है, तो रिफ्रैक्शन के बाद कहां से पास होगी? देखो फोकस से पास होगी, पहला रूल। और अगर फोकस से आ रही होती तो वो रिफ्रैक्शन के बाद क्या हो जाती? पैरेलल हो जाती।
ठीक है, बात समझ में आई? बात समझ में आई? पैरेलल वाली फोकस से पास होगी और जो फोकस से आई है वो रिफ्रैक्शन के बाद पैरेलल हो जाएगी, यानी आपस में वाइसे वर्सा है, पैरेलल तो फोकस, फोकस है तो पैरेलल। ठीक है, जैसे मैं सेकंड वाला अगर यहां बनाना चाहूं तो जैसे ये इंसिडेंट रे कहां से आ रही है, फोकस से, तो रिफ्रैक्शन के बाद क्या हो जाएगी, पैरेलल। यही चीज यहां बताया गया है। ठीक है, तो पहला रूल तो ये हो गया। दूसरा रूल क्या है कि अगर सॉरी ये कॉन्वेक्स लेंस के केस में और वही कॉन्केव लेंस के केस में भी वही है कि ये पैरेलल लाइट रे है, ये डाइवर्ज हो गई, लेकिन ऐसा लग रहा है कि ये किसी एक पॉइंट से निकल रही है, तो वो पॉइंट क्या हो गया, फोकस। ठीक है, अब कॉन्वेक्स लेंस का हम लोग पढ़ते हैं कि फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव होता है। क्यों? क्योंकि लेंस के केस में ऑप्टिकल सेंटर से डिस्टेंस मेजर की जाती है और ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच का डिस्टेंस क्या होता है, फोकल लेंथ। तो यहां आपको राइट साइड जाना पड़ा, तो फोकल लेंथ क्या हो गया, पॉजिटिव। तो कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ इसीलिए पॉजिटिव होता है। लेकिन कॉन्केव लेंस के केस में ऑप्टिकल सेंटर ये है और फोकस ये, और इसकी बीच की दूरी फोकल लेंथ, तो आपको लेफ्ट साइड जाना पड़ा, इसीलिए फोकल लेंथ क्या होता है, कॉन्केव लेंस का निगेटिव होता है। ठीक है, तो ये पहला रूल हो गया। दूसरा रूल क्या कह रहा है कि जो लाइट रे फोकस से पास होगी वो रिफ्रैक्शन के बाद पैरेलल हो जाएगी, चाहे वो कॉन्वेक्स लेंस हो चाहे वो कॉन्केव लेंस हो। फोकस से पास हुई, पैरेलल हो गई, फोकस से जा, फोकस की तरफ जा रही थी, रिफ्रैक्शन के बाद पैरेलल हो गई। ठीक है, थर्ड रूल क्या कहता है कि जो लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से पास होगी वो बिना किसी डेविएशन के सीधी गुजर जाएगी, चाहे लेंस कॉन्वेक्स हो चाहे लेंस क्या हो, कॉन्केव। ठीक है, बात समझ में आ गई। मिरर के केस में तीसरा रूल ये था कि ऑब्लिकली इंसिडेंट होगी। याद करो मिरर के केस में क्या था कि ऑब्लिकली इंसिडेंट होगी तो ऑब्लिकली ही रिफ्लेक्ट होकर वापस लौट जाएगी, तो ये मिरर का तीसरा रूल है। लेकिन लेंस के केस में क्या है, ऑप्टिकल सेंटर से गुजरेगी तो ऑप्टिकल सेंटर से ही बिना किसी डेविएशन के सीधी पास हो जाएगी। तो ध्यान रखना, without any deviation, without any deviation, है ना, चाहे वो कॉन्वेक्स लेंस हो या कॉन्केव लेंस हो। चले आगे, चलिए अब ये क्या है, अब image formation by convex lens पढ़ लेते हैं। तो कॉन्वेक्स लेंस में छह केसेस हैं, जैसे कॉन्केव मिरर में छह केसेस था। तो कॉन्वेक्स लेंस की तुलना हम कॉन्केव मिरर से कर सकते हैं। क्लियर? तो यहां देखो पहला केस, ऑब्जेक्ट कहाँ है, इंफिनिटी पर, तो उससे आने वाली लाइट रे क्या होगी, पैरेलल। ठीक है, पैरेलल के बाद ये सारी लाइट रे रिफ्रैक्शन के बाद क्या, अभी आपने रूल पढ़ा कि पैरेलल है तो रिफ्रैक्शन के बाद कहाँ मिलेगी, फोकस पे, फोकस पे मिली, इमेज बन गई। ठीक है, अब ये सचमुच में लाइट रे मिल रही है तो ये रियल इमेज होगी।
सेकंड केस, ऑब्जेक्ट इस बार इंफिनिटी पर नहीं है, बियॉन्ड सी है, तो एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से पास होगी, वो बिना किसी डेविएशन के सीधे गुजर जाएगी, और जो पैरेलल है वो कहां से गुजरेगी, फोकस से। तो ये दोनों लाइट रे कहां मिली, इस पॉइंट पर, तो ये आपकी रियल इमेज बन गई, है ना। लेकिन ये इमेज अभी ऑब्जेक्ट से छोटी है। थर्ड केस, अब आपका ऑब्जेक्ट कहां है, थर्ड केस में ऑब्जेक्ट आपका टू एफ पे है। यहां भी एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से गुजरेगी सीधी, और जो पैरेलल है वो बिना किसी डेविएशन के पास हो जाएगी। बात समझ में आ गई? और यहां आपकी इमेज बन जाएगी। अब ये जो इमेज है वो ऑब्जेक्ट के साइज के बराबर है। टू एफ पे जब भी ऑब्जेक्ट होगा इमेज भी टू एफ पे बनेगी, रियल बनेगी और सेम साइज की बनेगी, ठीक है। फिर आता है फोर्थ केस, ऑब्जेक्ट कहाँ है, सी और एफ के बीच में, तो एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से पास होगी और एक पैरेलल ले जाओ और इसको फोकस से पास कराओ, और ये दोनों जहां मिलेगी वहां आपकी रियल इमेज बन जाएगी जो ऑब्जेक्ट से बड़ी होगी। कितना इजी है रे डायग्राम बनाना। बाकी चीजें आप मेंशन कर देना, रे डायग्राम बहुत है इजी, बहुत है इजी, ठीक है। नेक्स्ट फिफ्थ केस, अब इस बार ऑब्जेक्ट कहाँ है, फोकस पे, तो अगर ऑब्जेक्ट फोकस पे है, ठीक है, तो एक लाइट रे कहाँ पास होगी, ऑप्टिकल सेंटर से बिना किसी डेविएशन के, और दूसरी पैरेलल है तो फोकस से पास होगी। अब ये दोनों लाइट रे हमेशा पैरेलल होगी तो कभी नहीं मिलेंगी, तो यानी कि हम कह सकते हैं कि दूर जाकर इन्फिनिटी पर मिलेंगी, यानी इन्फिनिटी पर कहीं बहुत दूर इन्फिनिटी पर जाकर इमेज बनेगी, वो भी रियल। और ये आखिरी और स्पेशल केस, अभी तक रियल इमेज बन रही थी, लेकिन कॉन्वेक्स लेंस रियल के साथ साथ वर्चुअल इमेज भी बना सकता है, लेकिन तब जब ऑब्जेक्ट कहाँ हो, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में। ये ऑब्जेक्ट है, हाँ है, बात समझ में आ गई। और ये बिना किसी डेविएशन के क्या हो, लाइट रे सीधी चली जाएगी, ये वाली जो पैरेलल है वो फोकस से गुजरेगी। अब इनके बीच अब डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है, अब ये कभी इधर मिलेंगे नहीं, लेकिन अगर इनको आगे बढ़ाया जाए तो ऐसा लग रहा है कि ये किसी एक इमेज से निकलती हुई आ लग रही है, किसी एक पॉइंट से आती हुई नजर आ रही है। तो नजर आ रही है, सचमुच में नहीं मिल रही है, है ना। तो ये आपकी कौन सी इमेज हो गई, ये वर्चुअल इमेज हो गई। और मैंने पहले ही बताया है कि वर्चुअल इमेज को डॉटेड लाइन से दिखाना है ना, सॉलिड लाइन से मत दिखाना। तो ये स्पेशल केस है जहां आपकी वर्चुअल इमेज बना रहा है कौन, कॉन्वेक्स लेंस, और ये तभी बनाता है जब ऑब्जेक्ट ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में हो, और जो इमेज बनाता है वो ऑब्जेक्ट के तरफ ही बनती है, in front of lens, on the same side as the object. ये चीज याद रखनी बहुत जरूरी है, बिहाइंड द लेंस नहीं, on the same side as the object and in front of lens, ठीक है।
फिर आता है image formation by concave lens. Concave lens जो इमेज बनाता है, यहाँ दो ही केस है। पहला केस ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है, तो ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर है तो उससे आने वाली लाइट रेज क्या होंगी, पैरेलल। अगर पैरेलल होंगी तो ये क्या होंगी, डाइवर्ज हो जाएंगी। तो डाइवर्ज हो जाएंगी तो ऐसा लग रहा है कि ये दोनों कभी नहीं मिलेंगी, लेकिन इनको आगे बढ़ाने पर ऐसा लग रहा है कि किसी एक पॉइंट से ये दोनों लाइट रे निकल रही है। देखो ऐसे निकलती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ क्या बनेगा, इमेज, और ये हो जाएगा आपका वर्चुअल इमेज। ये बन रहा है कहाँ, फोकस पे। तो ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे तो इमेज फोकस पे, वो भी कैसा, image virtual image. Second case, object infinity के अलावा कहीं भी हो, है ना, तो एक लाइट रे ऐसे गुजरेगी सीधे ऑप्टिकल सेंटर से बिना किसी डेविएशन के, और जो पैरेलल है वो फोकस से नहीं पास होगी, लेकिन फोकस से आते हुए अपीयर होगी। तो यहां आपकी क्या बनी, यहां आपकी वर्चुअल इमेज बनी कि नहीं। तो कॉन्केव लेंस हमेशा वर्चुअल इमेज बनाता है। क्लियर, बहुत आसान है बनाना। नेक्स्ट, तो ये चैप्टर हो गया। अब आते हैं ह्यूमन आई कलरफुल वर्ल्ड पे। इस चैप्टर में आइए देख लेते हैं कि इंपॉर्टेंट डायग्राम कौन कौन से हैं। सबसे इंपॉर्टेंट डायग्राम तो यही है ह्यूमन आई का। अब ह्यूमन आई के डायग्राम में लेबलिंग देख लीजिए। ये सबसे बाहर वाला जो लेयर है ये कॉर्निया है। कॉर्निया से लाइट का सबसे ज्यादा रिफ्रैक्शन होता है। लाइट का रिफ्रैक्शन लेंस से भी होता है लेकिन कॉर्निया से भी होता है, लेकिन ज्यादा कहां से होता है, कॉर्निया से। ठीक है, फिर आपका ये जो पार्ट है, है ना, ये आपका आइरिस है। जो आंखों का कलर है वो यहीं से डिसाइड हो रहा है। और आइरिस क्या करता है, प्यूपिल के साइज को कंट्रोल करता है। और ये जो बीच की जो जगह है उसे कह रहे हैं प्यूपिल। और प्यूपिल से ही लाइट एंटर करती है आंखों में और लेंस में जाती है। फिर ये जो पीछे आप देख रहे हो ये हमारा आई लेंस है, आंखों का लेंस जो कॉन्वेक्स होता है। ठीक है, और इसको ऊपर से और नीचे से पकड़ के किसने रखा है, सिलरी मसल्स ने। ठीक है, तो लाइट रेज ऐसे आएंगी, कन्वर्ज होंगी और क्या होगा, ये रेटिना जो पर्दा है यहाँ इमेज बनेगा और इमेज का सिग्नल ये ऑप्टिक नर्व लेकर कहाँ चली जाएगी, ब्रेन। ब्रेन उसकी प्रोसेसिंग करेगा और फिर आप ऑब्जेक्ट को देखोगे और समझोगे कि ऑब्जेक्ट कौन सा है। ठीक है, रेटिना पे जो इमेज बनता है वो ऑब्जेक्ट के साइज से छोटा बनता है, रियल बनता है और इन्वर्टेड बनता है। ठीक है, तो ये ह्यूमन आई के इंपॉर्टेंट पार्ट्स और उनका फंक्शन है, ध्यान रखना। प्यूपिल का काम है to control the amount of light entering the eye. Iris का काम है प्यूपिल के साइज को कंट्रोल करना। ठीक है, रेटिना का काम है इमेज बनाना। सिलरी मसल्स का काम है कि लेंस के कर्वेचर को चेंज करना ताकि फोकल लेंथ को कम या ज़्यादा किया जा सके, जिससे हम पास और दूर दोनों के ऑब्जेक्ट को देख सकें, जिसे हम पावर ऑफ एकोमोडेशन भी कहते हैं। ठीक है, चलिए फिर नेक्स्ट आते हैं, आंख है तो डिफेक्ट भी हो सकता है। अब पहला डिफेक्ट का ये डायग्राम है जिसको हम कहते हैं मायोपिया। मायोपिया में क्या होता है कि जो आंखों का जो फार पॉइंट है जो कि इन्फिनिटी पे होना चाहिए वो आंखों के करीब आ जाता है। ठीक है, बात समझ में आई? क्लियर? तो ये जो हमारा ओ है, ये आंखों का क्या दिखा रहा है? ये मायोपिक आई है, है ना, far point of myopic eye. तो कहने का मतलब ये है कि आंखों का जो फार पॉइंट है वो इंफिनिटी से होना चाहिए, इंफिनिटी पर वो आ जाता है आंखों के नजदीक, ठीक है। तो इमेज इसीलिए रेटिना पे ना बनकर इमेज कहां बनती है? इन फ्रंट ऑफ रेटिना बनती है। तो मायोपिया को अगर डायग्राम से पहचानना होगा तो आप कैसे पहचानोगे? अगर आपको डायग्राम दे दिया और पूछा कि ये डायग्राम में कौन से आई डिफेक्ट को है बताया गया है, मायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया, प्रेसबायोपिया, तो आप कैसे पहचानेंगे? तो अगर आपने डायग्राम देखा और डायग्राम में नॉर्मल केस में क्या होनी चाहिए? नॉर्मल केस में इमेज कहाँ बनती है? रेटिना पे। जैसे यहां देख रहे हैं इमेज कहाँ बन रही है? रेटिना पे। लेकिन मायोपिया में इमेज कहाँ बनेगी? रेटिना पे नहीं बनेगी, रेटिना के सामने बनेगी। जैसा यहां देख रहे हैं ये इमेज बन रहा है, तो रेटिना के फ्रंट में आपने देखा कि इमेज का फॉर्मेशन हो रहा है, क्योंकि इमेज वहीं बनती है जहां लाइट रेज मिलती हैं। तो यहां लाइट रेज कहां मिल रही हैं? उस पॉइंट पे जो कि अभी रेटिना के सामने है। तो यहां इमेज बनी, तो image in front of retina. तो ये कभी होता है? ये तभी होता है जब मायोपिक आई हो, जिसमें जो फार पॉइंट है वो आंखों के करीब आ जाता है। और इसे ठीक करने के लिए हम लाइट रे को डाइवर्ज करते हैं बाय यूजिंग कॉन्केव लेंस। तो यहाँ कॉन्केव लेंस से हम मायोपिया को ठीक करते हैं, क्योंकि कॉन्केव लेंस क्या करेंगी? लाइट रेज को डाइवर्ज कर देंगी और लाइट रेज डाइवर्ज होकर कहाँ मिलेंगे? रेटिना पे, तो इमेज दिखाई देने लगेगा। तो इस तरीके से ये आपका मायोपिया का डायग्राम है और ये उसके करेक्शन का डायग्राम है, ये भी बनाने को आ सकता है, ठीक है। अब दूसरी बीमारी, दूसरी आई डिफेक्ट जिसमें पास का नहीं दिखता, मायोपिया में दूर का नहीं दिखता था, लेकिन हाइपरमेट्रोपिया में पास का नहीं दिखता। क्यों? क्योंकि जो आपका नियर पॉइंट है वो आंखों से दूर चला जाता है। ये एन डैश क्या है? ये नॉर्मल आंखों का नियर पॉइंट है जो 25 सेंटीमीटर होता है नॉर्मल आंखों का, लेकिन हाइपरमेट्रोपिक आई में ये आपका नियर पॉइंट 25 पे नहीं रहेगा, 25 से ज्यादा पे चला जाएगा, यानी दूर चला जाएगा। और इसके वजह से जो इमेज बनता है वो रेटिना के पीछे बनता है। तो डायग्राम देकर अगर पहचानना हो कि हाइपरमेट्रोपिया कौन सा है, तो डायग्राम में अगर आप देख पा रहे हो कि रेटिना के पीछे इमेज का फॉर्मेशन हो रहा है, यानी इन बिहाइंड रेटिना, तो समझ जाना वो हाइपरमेट्रोपिया का केस है, ठीक है। अब इसे ठीक कैसे करेंगे? लाइट रेस को और कन्वर्ज करना पड़ेगा तब जाकर वो रेटिना पे मिले। तो इसके लिए आप कॉन्वेक्स लेंस यूज करोगे, तो आप जो चश्मा पहनोगे उसमें कॉन्वेक्स लेंस का यूज करना पड़ेगा, और वो कॉन्वेक्स लेंस आपके ऑब्जेक्ट की जो इमेज बनाएगा आंखों में वो रेटिना के पीछे नहीं, रेटिना पे बनाएगा।
और आपको ऑब्जेक्ट क्लियर दिखाई देने लगेगा। तो हाइपरमेट्रोपिया में दो केस, दो चीजें याद रखनी है कि जो आंखों का नियर पॉइंट है वो आंखों से दूर चला जाता है और इमेज का फॉर्मेशन रेटिना के बिहाइंड होता है, और इसीलिए इसको ठीक करने के लिए हम कॉन्वेक्स लेंस यूज करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। अब ये आप देख पा रहे हो, ये जो डायग्राम है ये प्रिज्म का रिफ्रैक्शन, मतलब प्रिज्म से लाइट का क्या हो रहा है, रिफ्रैक्शन। और आगे इसी में आप पढ़ोगे डिस्पर्सन। तो यहां ध्यान से देखो, ये प्रिज्म है, तो प्रिज्म किसका बना है, ग्लास का, हाँ सर। और बाहर कौन सा मीडियम है, बाहर तो हवा है। तो जब भी लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगी तो बेंड होगी, हाँ बेंड होगी। और अगर एयर और ग्लास को कंपेयर करें तो एयर आपका रेयरर मीडियम है, ग्लास आपका डेंसर मीडियम है। तो प्रिज्म की इस सरफेस पे बाहर एयर है, अंदर ग्लास, तो लाइट रे जो ऐसे इंसिडेंट हो रही है, ये इंसिडेंट रे है, तो ये इसको किधर जाना चाहिए, नॉर्मल के तरफ कि नॉर्मल से दूर? तो लाइट किधर जा रही है, रेयर से डेंसर की तरफ, तो टुवर्ड्स नॉर्मल जाना चाहिए, है ना। अब नॉर्मल क्या है, ये है नॉर्मल, तो जाना था लाइट को सीधे, लेकिन लाइट क्या हो गई, टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड हो गई, और अब लाइट ऐसे जा रही है। ठीक है, टुवर्ड्स नॉर्मल बेंडिंग हुई कि नहीं, ये नॉर्मल है, तो अगर जाना था ऐसे और नॉर्मल की तरफ बेंड हो गई तो अब वो ऐसे जा रही है। अब ये जो रिफ्रैक्टेड रे है ये आपकी इस प्रिज्म के बेस के पैरेलल है। तो ये हो गए इंसिडेंट रे, ये हो गए रिफ्रैक्टेड रे। अब यहां ध्यान देना है कि इंसिडेंट रे ने, इंसिडेंट रे ने ये नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाया, एंगल आई, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया। और ये रिफ्रैक्टेड रे ने जो नॉर्मल के साथ एंगल बनाया आर, ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन हो गया। ठीक है, अब फिर प्रिज्म का जो दूसरा सरफेस है, प्रिज्म का ये जो सरफेस है, लाइट फिर यहां बाहर निकलेगी तो ये ग्लास से एयर में जाएगी, यानी डेंसर से रेयरर में, तो ये नॉर्मल के तरफ नहीं, नॉर्मल से दूर जाना चाहिए। तो इसको जाना था सीधे, लेकिन ये नॉर्मल है तो नॉर्मल से दूर, अगर नॉर्मल की तरफ जाए तो टुवर्ड्स हो गया, नॉर्मल से दूर बेंड हो गई, तो नॉर्मल से दूर बेंड हो गई, तो अब ये ऐसे ना जाकर आपकी ऐसे जा रही है, ये अब ऐसे जा रही है, तो ये आपकी एमरजेंट रे हो गई, बाहर निकलने वाली एमरजेंट रे। अब इसने जो नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाया, ये आपका क्या है, एंगल ऑफ एमरजेंस है। Angle of incidence, angle of refraction, angle of emergence. बात समझ में आ गई? तो यहां जरूरी है देख लेना कि रे किधर से किधर जा रही है। जैसे इस डायग्राम में लेफ्ट से राइट जा रही है, हो सकता है डायग्राम में राइट से लेफ्ट बना दे, है ना। तो इस बात का ध्यान रखना है और एंगल हमेशा नॉर्मल के साथ मेजर करना है। अब इंसिडेंट रे ने एमरजेंट रे के साथ एक एंगल बनाया है, जैसे हम ये देख लें, ये ऐसे है और ये ऐसे है, तो इनके बीच का कोई एंगल बन रहा है, यही एंगल एंगल ऑफ डेविएशन कहलाता है, है ना। तो ये जो एंगल ऑफ डेविएशन है, अगर आपसे पूछे कि कौन से दो रे के बीच में डायग्राम ये एंगल बनता है, तो आपको ये कहना होगा कि इंसिडेंट रे और एमरजेंट रे के बीच में जो एंगल बनता है, यानी इंसिडेंट रे और एमरजेंट रे के बीच में जो एंगल बनता है वो एंगल ऑफ डेविएशन होता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो यहां चीजों को ध्यान रखना है। फिर उसी में रिफ्रैक्शन के साथ डिस्पर्सन भी होने लगता है जब व्हाइट लाइट प्रिज्म से पास होती है, और डिस्पर्सन के कारण जो कलर्स हैं वो बराबर एंगल पे बेंड नहीं होते, डिफरेंट एंगल पे बेंड होते हैं। तो कोई ज्यादा बेंड होता है, कोई कम बेंड होता है। तो सबसे ज्यादा बेंडिंग वॉयलेट में होती है, तो वॉयलेट सबसे नीचे दिखेगा आपको। ठीक है, सबसे कम बेंडिंग रेड में होती है, तो रेड आपको सबसे ऊपर दिखेगा, है ना। तो रेड में मिनिमम बेंडिंग, ठीक है, और वॉयलेट में मैक्सिमम बेंडिंग। तो जो ज्यादा बेंड होगा वो ज्यादा झुक जाएगा, तो नीचे इसीलिए कौन है जो झुका हुआ, कौन है ज्यादा, वॉयलेट। ठीक है, वॉयलेट के बाद indigo, blue, green, yellow, orange, red, VIBGYOR. तो ये जो सीक्वेंस है, सात कलर का सीक्वेंस ही ये बैंड, यही स्पेक्ट्रम कहा जाता है। और यहां कौन सा फिनोमिना है, dispersion of white light. Clear. चलिए, अब अगर मैं दो प्रिज्म को पास पास ले लूं, एक्चुअली आइजैक न्यूटन ने सोचा कि जब एक प्रिज्म व्हाइट लाइट को सेवन कलर में स्प्लिट कर रहा है, तो अगर मैं एक और प्रिज्म ले लूं तो वो सात कलर को और ज्यादा स्प्लिट करेगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। क्या हुआ फिर, ये सात कलर वापस से कंबाइन होकर व्हाइट लाइट बना लिया, और ये उसका डायग्राम है। इसे ही कहते हैं रिकॉम्बिनेशन ऑफ द स्पेक्ट्रम। ये स्पेक्ट्रम है सात कलर का, और इसका वापस से कंबाइन हो जाना, रिकम्बिन, इसे वापस का मिल जाना ही रिकॉम्बिनेशन ऑफ स्पेक्ट्रम कहलाता है। तो ये तभी मिलेगा जब आपने दो प्रिज्म लिया हो, दो की जगह चार भी हो सकता है, छह भी हो सकता है, यानी इवन नंबर प्रिज्म हो और उसमें एक प्रिज्म आपका, एक प्रिज्म सीधा हो तो दूसरा प्रिज्म जो है वो उल्टा इन्वर्टेड पोजीशन में हो। तो यहां व्हाइट लाइट गई, रिफ्रैक्ट और डिस्पर्स हुई तो सात कलर में बाहर निकली, फिर वापस से सात कलर मिल गए और वो व्हाइट लाइट बना लिए। तो व्हाइट लाइट एंटर की, व्हाइट ही बाहर निकली, रिकम्बिनेशन ऑफ स्पेक्ट्रम। तो स्क्रीन पर आपको सात कलर नहीं व्हाइट लाइट दिखाई देंगे। लेकिन अगर इसी दो के साथ मैं एक प्रिज्म और बना दूं ऐसा, तो, तो फिर इस व्हाइट लाइट का ये प्रिज्म क्या करेगा, दोबारा से डिस्पर्सन, और तब आपको स्क्रीन पर सात कलर दिखाई देंगे। तो यानी जब भी ऑड नंबर होगा प्रिज्म का एक तीन पांच, तब तक आपको सात कलर बाहर निकलते हुए दिखाई देंगे। और जब भी प्रिज्म का नंबर इवन होगा दो चार छह आठ, तो आपको निकलता हुआ व्हाइट लाइट दिखाई देगा। बात समझ में आ गई है ना? चलिए, तो रिकॉम्बिनेशन तभी कहेंगे कि जब व्हाइट लाइट एंटर करे और व्हाइट ही बाहर निकले, तभी वो रिकॉम्बिनेशन है। बात समझ में आई? तो ये डायग्राम बनाने को आ सकता है, ध्यान रखना। आगे चलते हैं। अब डिस्पर्सन नेचर में भी होता है जब रेनबो का फॉर्मेशन होता है, और रेनबो का फॉर्मेशन होता है पानी की बूंदों के वजह से, क्योंकि व्हाइट लाइट, सन से आने वाली लाइट जब पानी की बूंदों में, बरसात के मौसम में बारिश हुई, हवा में पानी है, नमी है, और उससे जब सनलाइट पास होती है तो उसका सनलाइट का क्या हो जाता है, सनलाइट का रिफ्रैक्शन भी हो जाता है। यहां देख रहे हो, यहां और यहां ये पानी की बूंदे हैं, वाटर ड्रॉप है ये, और इसके दो पॉइंट पर रिफ्रैक्शन हुआ, डिस्पर्सन हुआ, और यहां इस पॉइंट पर इंटरनल रिफ्लेक्शन भी हुआ। ये तीन चीजें होती हैं, और इन तीन चीजों के वजह से जब सन की लाइट पानी की बूंदों से बाहर निकलती है तो वो सात कलर में स्प्लिट हो जाती है। तो वो व्हाइट लाइट सात कलर में आपको दिखाई देता है इंद्रधनुष यानी रेनबो के फॉर्म में, और ये उसी का डायग्राम। ठीक है, चलो फिर नेक्स्ट जो डायग्राम देख पा रहे हैं ये आपका स्टार जो ट्विंकल करते हैं उसका ये डायग्राम है कि कैसे ट्विंकलिंग होती है, तो उसको दिखाने के लिए डायग्राम बनाया गया है। ये स्टार की एक्चुअल पोजीशन है। क्या है? स्टार की एक्चुअल पोजीशन। अब आपको पता है एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के कारण स्टार की ट्विंकलिंग होती है। अब एटमॉस्फेयर में रिफ्रैक्शन क्यों होता है? क्योंकि हमारा जो एयर है उसकी डेंसिटी अलग-अलग जगह है, अलग-अलग हाइट पे अलग-अलग है, और जैसे जैसे आप अर्थ के करीब आएंगे, ये आपकी धरती माता, और जैसे जैसे अर्थ के करीब आएंगे, अर्थ की जो एटमॉस्फेयर है या एयर है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लगातार इंक्रीज होता है। इसीलिए ये नीचे एरो करके लिखा है। समझ में आया इसका मतलब क्या था? इसका मतलब यही था कि जैसे जैसे आप अर्थ के करीब आएंगे, क्योंकि ये लड़का अर्थ पे खड़ा है ना, तो जैसे जैसे आप धरती के करीब आएंगे, धरती की हवा का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ता जाएगा। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ेगा तो एयर को हम मान सकते हैं कि वो ज़्यादा डेंस हो रही है, है ना। यानी हर नीचे वाली लेयर अपने ऊपर वाले लेयर के कंपैरिजन में डेंसर है। तो ये ठीक है, तो रेयरर से डेंसर, फिर और डेंसर, फिर और डेंसर। तो लगातार लाइट किधर से किधर जा रही है? रेयरर से डेंसर की तरफ जा रही है। जब अगर वो धरती के तरफ आ रही है लाइट तो वो रेयरर से डेंसर की तरफ आ रही है। तो रेयरर से डेंसर की तरफ लाइट को किधर बेंड होना चाहिए? टुवर्ड्स नॉर्मल। और वो टुवर्ड्स नॉर्मल लगातार बेंड होने के चक्कर में ये लाइट रे लगातार देखो बेंड होती जा रही है। जाना था सीधे, लेकिन लगातार ये टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड हो रही है। अब आंखों में जिधर डायरेक्शन से, जिस डायरेक्शन से ये आती हुई दिखाई देगी तो आदमी को स्टार वहीं दिखाई देगा। तो ये स्टार की एपेरेंट पोजीशन है। स्टार है यहां, दिखाई यहां दे रहा है। जैसे कि आप मान लो ये ऐसा हो और ये लाइट रे ऐसे मुड़ जाए। अब यहां आपकी आंख है, सुंदर सुंदर आंख है, तो आपकी आंखों में लाइट रे ऐसा लग रहा है कि इस डायरेक्शन से आ रही है ना, लेकिन आ तो रही थी यहां से। तो कहने का मतलब आपको ये चीज यहां दिखाई देगी, क्योंकि लाइट जिधर से आती है हमको ऑब्जेक्ट उधर ही दिखाई देता है, है ना। तो कहने का मतलब कि इस ऑब्जेक्ट की यहां जो बनी ये इमेज बनी, और ये इमेज हमेशा यहीं नहीं बनेगी, कभी यहां बन रही है, कभी नीचे बनेगी, कभी ऊपर बनेगी। क्यों? क्योंकि ये लाइट की जो बेंडिंग है वो चेंज होती होती रहती है। क्यों? क्योंकि हवा का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बदलता रहता है, तो ये बेंडिंग कभी कम कभी ज्यादा, तो इमेज का फॉर्मेशन भी अलग अलग पोजीशन पे होता है। तो ऐसा लगता है कभी लाइट ज्यादा है कभी कम है, इसी को कह देते हैं ट्विंकलिंग इफेक्ट। तो ये उसी का डायग्राम है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के कारण स्टार ट्विंकल करता है। अब आ जाते हैं इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में। तो इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में इंपॉर्टेंट डायग्राम में सबसे पहला आता है कि जो भी सर्किट के कंपोनेंट होते हैं, कंपोनेंट का आपको सिंबल याद होना चाहिए, तभी आप सिंबल का यूज करके सर्किट डायग्राम बना सकते हो। तो यहाँ पहला कंपोनेंट है इलेक्ट्रिक सेल। इलेक्ट्रिक सेल का जो डायग्राम है, सिंबल है, वो ऐसा होता है, बड़ी लाइन छोटी लाइन। बड़ी लाइन मतलब पॉजिटिव यानी हाई पोटेंशियल, छोटी लाइन मतलब निगेटिव लो पोटेंशियल। और फिर कई सारे सेल को मिला दें तो बैटरी बन जाता है। Battery is a combination of cell. तो जैसे यहाँ कितने सेल दिख रहे हैं, एक सेल, दो सेल, तीन सेल, प्लस माइनस एक सेल, प्लस माइनस दूसरा सेल, प्लस माइनस तीसरा सेल, तो तीन सेल से मिली ये बैटरी है, ठीक है। फिर आता है स्विच। स्विच ऑफ भी होगा ऑन भी होगा। ऑफ का मतलब स्विच ओपन है, और उसका सिंबल ये है ब्रैकेट, मतलब स्विच ऑफ है, ओपन मतलब स्विच ऑफ है। और स्विच को या प्लग की को क्लोज करना मतलब ये स्विच ऑन करना है, और इसका सिंबल है कि ब्रैकेट के बीच में ये बिंदी लगा दो, यानी इसका मतलब आपने स्विच को ऑन कर दिया, स्विच को क्लोज कर दिया, ठीक है। फिर अगर दो वायर ज्वाइन कर रहे हैं तो ये उसका सिंबल है। दो वायर एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं बिना जुड़े तो ये उसका सिंबल है कि एक वायर ऐसे है और एक ऐसे फ्लाईओवर की तरह, जैसे हम लोग फ्लाईओवर देखते हैं सड़क नीचे रह जाती है, फ्लाईओवर से हम दूसरे पार चले जाते हैं, ठीक उसी तरह बिना टच किए हम उस पार चले गए। तो दो वायर हैं आपस में टच नहीं कर रहे हैं, एक ऊपर से गुजर जा रहा है, ये उसका सिंबल है। तो इन्हीं सिंबल का यूज करके हम सर्किट डायग्राम बनाते हैं। फिर बल्ब का सिंबल बहुत सिंबल बहुत सिंपल है, ये जब भी आप सर्किट में ऐसा बनाएंगे तो समझ जाना कि बल्ब है। रजिस्टर का जो रेजिस्टेंस होता है वो दिखाने के लिए रजिस्टर का सिंबल ऐसा यूज करते हैं और फिर रेजिस्टेंस की वैल्यू लिख देते हैं। और वेरिएबल रेजिस्टेंस जिसके लिए हम एक डिवाइस यूज करते हैं रियोस्टेट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका सिंबल ऐसा है कि पहले रेजिस्टेंस का सिंबल बनाया और फिर यहाँ एरो बना दिया। एरो का मतलब कि ये कम ज़्यादा इसकी वैल्यू हो सकती है, यानी इस रजिस्टर की जो रेजिस्टेंस है उसे कम ज़्यादा किया जा सकता है, चाहे ऐसे बना दो चाहे ऐसे बना दो, ठीक है। फिर ये एमीटर, एमीटर का सिंबल है गोला, ए लिख दो प्लस माइनस। फिर वोल्ट मीटर का सिंबल है गोला, वी लिख दो प्लस माइनस, वोल्ट मीटर का वी, एमीटर का ए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट। फिर ये डायग्राम, ये सर्किट डायग्राम है ओम्स लॉ को स्टडी करने के लिए। तो ये डायग्राम कभी-कभी डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि वो डायग्राम, सर्किट डायग्राम बनाओ जिससे ओम्स लॉ को स्टडी करने में हेल्प मिली या जिससे ओम्स लॉ की एक्सपेरिमेंटेशन, एक्सपेरिमेंट की वैल्यू को हम निकाल सकते हैं। तो उसके लिए जो सर्किट डायग्राम बनाना पड़ा वो ये है। तो इस सर्किट डायग्राम में आपको क्या रखना है, तो ये ध्यान रखो, ओम्स लॉ के लिए जो सर्किट डायग्राम है वो यही है, circuit diagram to study Ohm's law. इसमें आपको एक रजिस्टर यूज करना है, तो ये रहा रजिस्टर का सिंबल, और इसके साथ वोल्ट मीटर जो कि हमेशा पैरेलल में लगता है वो लगा दिया, और एम मीटर लगा दिया जो हमेशा सीरीज में लगता है। फिर एक क्लोज प्लग की लगा दी और फिर ये वायर को लाकर ऐसे रख दिया, ठीक है। फिर बहुत सारे सेल्स का कॉम्बिनेशन यानी बैटरी लगा दिया, एक पहली बैटरी, दूसरी बैटरी, तीसरी बैटरी, चौथी बैटरी, ठीक है। और बैटरी में दो टर्मिनल होते हैं, positive negative, positive negative, positive negative, positive negative. अब पॉजिटिव से एक वायर को लाया और लाकर यहाँ जोड़ दिया, और ये दो पॉइंट है जिन पॉइंट के बीच में आपको क्या पता करना है, एक्स और वाई, ये दो पॉइंट है जिनके बीच में आपको पोटेंशियल पता करने के लिए आपने वोल्ट मीटर लगाया, ठीक है। अब यहाँ आपको डॉटेड लाइन से दिखा देना है, ये डॉटेड लाइन से दिखा देना है कि एक बार आपने इस वायर को यहाँ जोड़ा, एक बार आपने यहाँ जोड़ा, एक बार आपने यहाँ जोड़ा, एक बार आपने यहाँ जोड़ा, ठीक है। तो अलग अलग पॉइंट से यहाँ जोड़ोगे तो चार पोटेंशियल फोर वी, यहाँ जोड़ोगे तो थ्री वी, यहाँ जोड़ोगे तो टू वी, यहाँ जोड़ोगे तो वी, तो यानी पोटेंशियल बदल रहा है और उसके वजह से सर्किट में करंट बदल रहा है। और ये पता चला देखने पर कि V is directly proportional to I, और यही होता है आपका कौन सा लॉ, ओम्स लॉ। तो ओम्स लॉ को स्टडी करने के लिए यही सर्किट डायग्राम आपको बनाना पड़ेगा एग्जाम में। नेक्स्ट, फिर इस सर्किट डायग्राम से जो रिलेशन मिला V और I के बीच में, तो वो रिलेशन क्या मिला, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कभी भी रिलेशन मिलेगा तो ग्राफ आपको हमेशा स्ट्रेट लाइन होगा। जैसा कि मैं कह रहा हूं कि x और y के बीच में, x और y के बीच में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रिलेशन है, तो अगर मैं x और y का ग्राफ बनाऊंगा तो वो ग्राफ कैसा मिलेगा, स्ट्रेट लाइन। जब भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा ग्राफ स्ट्रेट लाइन ही मिलना है, तो वही ग्राफ ये दिया हुआ है एनसीईआरटी में, ठीक है। अलग अलग पोटेंशियल पर, अलग अलग पोटेंशियल पर आपको अलग अलग करंट की वैल्यू मिली और फिर सारे पॉइंट्स को आपने एक लाइन से जोड़ दिया तो क्या मिल गया, करंट की वैल्यू मिल गई। सॉरी करंट बोल रहा हूं, तो आपको सारे पॉइंट को जोड़ दिया तो ग्राफ मिल गया। अब ग्राफ अगर वी आई ग्राफ है, वी और आई यानी वाई एक्सिस पे पोटेंशियल और करंट एक्सिस, एक्स एक्सिस पे करंट, तो V upon I perpendicular upon base, तो ग्राफ का जो स्लोप होगा वो आपको आर की वैल्यू देगा, यानी रेजिस्टेंस की वैल्यू देगा। और अगर आईवी ग्राफ होगा तो वन बाई are की वैल्यू देगा, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। वी आई ग्राफ में स्लोप किसकी वैल्यू देता है, आर की वैल्यू देता है, और आईवी ग्राफ में जो स्लोप है वो वन अपॉन are की वैल्यू देता है। फिर आपको यहां से आर निकालना पड़ेगा एक बार और, आपको V I graph, IV graph में वन बाई are की वैल्यू मिलेगा, तो यहां से फिर आर निकालना पड़ेगा, एक स्टेप बढ़ जाता है, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। समझ में आ गया। जैसे यहाँ आपको आईवी ग्राफ में, आईवी ग्राफ में करंट क्या मिला, करंट मिला टेन एम्पियर और पोटेंशियल मिला फाइव वोल्ट, तो ये आपका आ गया कितना, टू बाई वन। तो टू बाई वन क्या आया, आर नहीं आया, वन बाई are आया, क्योंकि आईवी ग्राफ का स्लोप, स्लोप मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है। अब परपेंडिकुलर में क्या था, करंट, बेस में क्या था, बेस यानी ये एक्स एक्सिस, इसमें पोटेंशियल था, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस यानी टेन एम्पियर अपॉन फाइव वोल्ट, तो इसकी वैल्यू क्या आई, वन अपॉन are. अब यहां से आर आपका कितना निकला, वन बाई टू, तो ये आपका आंसर है। यहां रेजिस्टेंस वन बाई टू हो गया, ऐसे समझना है, ठीक है। चलिए।
फिर अगर रजिस्टर सीरीज में हो तो ये उसका सर्किट डायग्राम है, तो I think ये आपको बहुत ईजी है, याद आ, आता है। लेकिन इसमें ध्यान रखना है कि सीरीज में चाहे जितने रजिस्टर जोड़ दो सब में करंट की वैल्यू क्या रहेगी, सेम। तो जो बैटरी से करंट निकलेगा वही करंट पहले रजिस्टर से पास होगा, वही दूसरे से, वही तीसरे से, और वही जितने भी रजिस्टर सीरीज में होंगे सबसे वही करंट पास होगा। तो सीरीज में आपका जो आई होता है वो सेम होता है, ठीक है। नेक्स्ट, अब आप क्या देख रहे हो, साफ साफ दिख रहा है कि ये तीनों रजिस्टर पैरेलल में है। कैसे पहचाना कि एक ही पॉइंट से निकले और अगर एक ही आगे एक ही पॉइंट पर मिल गए। एक पॉइंट से मिल निकलना और एक ही जगह पर मिल लेना, यानी घर से निकले सभी अपने घर से निकले और सभी चाय की दुकान पे मिल गए। तो निकलने का जगह कॉमन था और मिलने की जगह कॉमन थी। तो जब भी ऐसा हो समझ जाना कि ये पैरेलल कॉम्बिनेशन है, यानी ब्रांच होती है। अब इसमें ध्यान देने वाली बात है कि यहां तक जो करंट आया वो करंट फिर डिवाइड हो जाएगा, थोड़ा ऊपर वाली ब्रांच में जाएगा, थोड़ा नीचे वाली, थोड़ा और नीचे वाली। तो करंट सेम नहीं हो सकता, लेकिन पैरेलल में पोटेंशियल सेम हो सकता है। तो एक्स और वाई के बीच में आर वन के अक्रॉस भी पोटेंशियल we one, are to के अक्रॉस भी पोटेंशियल we, we one नहीं we sorry, और आर थ्री के अक्रॉस भी वी, और ये वी वही होगा जो बैटरी का था। तो जो बैटरी का पोटेंशियल वही पैरेलल में हर रजिस्टर के अक्रॉस पोटेंशियल होता है। तभी हम कहते हैं कि पैरेलल में पोटेंशियल सेम रहता है। सेम किसके सेम? जो बैटरी है उसके सेम, ठीक है। Next, magnetic effect of electric current. तो आइए इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट डायग्राम कर लेते हैं। सबसे पहले आप ये डायग्राम देख रहे हो, ये डायग्राम ये बात को बता रहा है, इसी डायग्राम से ये एक्सपेरिमेंट को शो कर रहा है जिससे मैग्नेटिज्म का और इलेक्ट्रिसिटी का आपस में जो कनेक्शन है वो पता चला था कि ये करंट कैरिंग वायर है, इसके पास हमने कंपास निडल को लाया तो कंपास की निडल में क्या हो गया, डिफ्लेक्शन हो गया। और यही एक्सपेरिमेंट किसने किया था, हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड ने, कि करंट कैरिंग वायर के पास जब कंपास की निडल को लाया तो कंपास की सुई घूम गई, और कंपास की सुई तभी घूमेगी जब आसपास मैग्नेटिक फील्ड हो। तब पता चला अरे आसपास मैग्नेटिक फील्ड किसने पैदा किया, इसी करंट कैरिंग वायर ने पैदा किया। तो करंट के वजह से मैग्नेटिक फील्ड, और उस मैग्नेटिक फील्ड ने इस कंपास की निडल को डिफ्लेक्ट कर दिया। और यहां एक चीज आपको ध्यान रखना है कि करंट जितना ज्यादा होगा मैग्नेटिक फील्ड उतना ज्यादा स्ट्रांग पैदा होगा, और वो मैग्नेटिक फील्ड कंपास की निडल को उतना ही ज्यादा क्या करेगा, डिफ्लेक्ट करेगा। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि मैं इस वायर में करंट की वैल्यू को बढ़ा दूं तो कंपास की डिफ्लेक्शन पे क्या असर पड़ेगा, तो आप ही बताइए क्या असर पड़ेगा। कंपास की डिफ्लेक्शन और बढ़ जाएगा, क्योंकि ज्यादा करंट ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड, ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड कंपास को ज्यादा घुमा देगा।
है ना, क्लियर? ठीक है। फिर अगला जो एक्सपेरिमेंट देख रहे हैं, अब करंट कैरिंग वायर के अगल बगल मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड तो बार मैग्नेट के अगल बगल भी हो सकता है, लेकिन ये मैग्नेटिक फील्ड दिखता कैसा है? आंखों से तो दिखेगा नहीं, क्योंकि ये इमेजिनरी होता है, होता है जैसे हवा होती है दिखाई नहीं देती, वैसा ही मैग्नेटिक फील्ड है, है दिखाई नहीं दे रहा है। तो ये हमें दिखे और दिखेगा तो कैसा इसका पैटर्न होगा, इसे पता करने के लिए हमने बार मैग्नेट के अगल बगल लोहे के छोटे छोटे टुकड़े, जिसे कहते हैं आयरन फिलिंग्स, तो हमने आयरन फिलिंग्स को जब बार मैग्नेट के अगल बगल छिड़का तो हमने कुछ ऐसा पैटर्न देखने को मिला। और ये पैटर्न क्या बता रहा है? ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के पैटर्न को बता रहा है। देख रहे हैं, दिख रहा है आपको कि आयरन फिलिंग्स पोल पे बहुत ज्यादा है, ज्यादा है कि नहीं, दिख रहा है कि नहीं? हाँ सर, आप सही कह रहे हो कि पोल्स पे तो बहुत ज्यादा लाइंस दिख रही हैं, है ना, यानी बार मैग्नेट के पोल पर मैग्नेटिक फील्ड बहुत स्ट्रांग होता है। और अगर हम बार मैग्नेट का मैग्नेटिक फील्ड इमेजिन करें तो कुछ इस तरीके का उसका पैटर्न होगा। ये तब आपको नजर आ रहा है जब आयरन फिलिंग्स हैं, आयरन फिलिंग्स हटा दूं तब भी बार मैग्नेट के अगल बगल मैग्नेटिक फील्ड होगा, लेकिन वो दिखाई नहीं देगा। उसको दिखने के लिए हमने आयरन फिलिंग्स का यूज किया, क्योंकि जैसे जैसे आयरन फिलिंग्स अरेंज हो जाएगा बस हम समझ जाएंगे कि हाँ यही पैटर्न है मैग्नेटिक फील्ड का। ठीक है, क्लियर? तो अगर आपसे बोर्ड एग्जाम में पूछे कि हम एक बार मैग्नेट के चारों तरफ आयरन फिलिंग्स को स्प्रिंकल कर देते हैं, यानी छिड़क देते हैं, तो जो आयरन फिलिंग्स का पैटर्न होगा अरेंजमेंट का, वो अरेंजमेंट किसके अरेंजमेंट को दिखा रहा है? तो वो अरेंजमेंट आयरन फिलिंग्स का जो पैटर्न है वो बार मैग्नेट के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड लाइंस या कह लो मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न है। ठीक है, नेक्स्ट, अब उसी पैटर्न से पता चला कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसी होती हैं, तो हमने ड्रॉ करके देखा, तो ड्रॉ करके देखा तो ऐसा दिखा कि नॉर्थ से निकलती हैं, साउथ पे टर्मिनेट हो जाती हैं और पोल्स पे सबसे ज्यादा हैं। ठीक है, तो ये वाला पैटर्न कहां से पता चला? यहीं से तो पता चला। तो ये जो आप डायग्राम देख रहे हो ये बार मैग्नेट के मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का पैटर्न है, ये बनाने को आ सकता है। तो बनाने को आएगा तो बनाना और एरो जरूर दिखा देना, क्योंकि फिर कंसेप्ट आपका बिगड़ जाएगा। एरो नहीं दिखाओगे तो पता नहीं चलेगा किधर से निकली किधर गई। बताना पड़ेगा ना कि नॉर्थ से निकली तो निकलने का एरो ऐसे, और साउथ पे टर्मिनेट हो गई, तो साउथ पे टर्मिनेट हो रही है तो एरो ऐसे साउथ की तरफ जाता हुआ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, ये वही है आपका कि करंट कैरिंग वायर है और करंट कैरिंग वायर स्ट्रेट है, ठीक है। जैसे मान लो ये, अब इस वायर तो वर्टिकल पोजीशन में है, अब इसके हॉरिजॉन्टल में मैंने कार्डबोर्ड रख दिया और इस कार्डबोर्ड के अगल बगल मैंने कंपास की नीडल रख दी, और तब जब चेक किया कि करंट कैरिंग वायर भी तो मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा, लेकिन जो करंट कैरिंग स्ट्रेट वायर होगा उसका मैग्नेटिक फील्ड का जो पैटर्न होगा वो कुछ इस तरीके से कॉन्सेंट्रिक सर्कल के फॉर्म में होगा। अब ये सर्कल का डायरेक्शन क्लॉकवाइज भी हो सकता है, एंटी क्लॉकवाइज भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि करंट का क्या डायरेक्शन है, ठीक है। तो यहाँ करंट का डायरेक्शन हम एरो से दिखा रहे हैं और मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन हम ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल से दिखा रहे हैं। और ये सभी कॉन्सेंट्रिक सर्कल, कॉन्सेंट्रिक सर्कल मतलब जिसका सेंटर कॉमन हो, तो सेंटर तो यही है ना, चाहे इस सर्कल का देख लो, चाहे इस सर्कल का, चाहे इस सर्कल का, और इस सर्कल से, इस सर, सेंटर से कौन गुजर रहा है, वायर। तो करंट कैरिंग स्ट्रेट कंडक्टर का मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न कैसा होता है, concentric circles with the wire as the centre, है ना। यानी कॉन्सेंट्रिक सर्कल के फॉर्म में मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न होता है किसका, करंट कैरिंग स्ट्रेट वायर का। और करंट कैरिंग स्ट्रेट वायर का जो मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न है उसमें कॉन्सेंट्रिक सर्कल का जो सेंटर है उससे कौन गुजर रहा है, वायर गुजर रहा है, ठीक है। अब ये मैग्नेटिक फील्ड में जो कॉन्सेंट्रिक सर्कल का डायरेक्शन क्लॉकवाइज होगा कि एंटी क्लॉकवाइज, ये डिपेंड करता है करंट के डायरेक्शन पे। और ये पता लगाने के लिए हम एक रूल यहाँ ध्यान रखते हैं जिसको कहते हैं फ्लेमिंग, सॉरी इसे कहते हैं राइट हैंड थंब रूल। क्या कहते हैं, मैक्सवेल का राइट हैंड थंब रूल। ये उसका डायरेक्शन है, ये है राइट हैंड थंब रूल, ठीक है। अगर आपका करंट कैरिंग स्ट्रेट वायर, इसको ऐसे समझो, करंट कैरिंग वायर स्ट्रेट है, स्ट्रेट है, अब इसमें करंट या तो डाउनवर्ड जा सकता है या तो अपवर्ड जा सकता है। तो अगर करंट डाउनवर्ड जा रहा है तो आपको क्या करना है, अपने राइट हैंड का थंब करंट के डायरेक्शन में रख देना है और फिर ये देखना है कि आपकी उंगलियां किस डायरेक्शन में मुड़ रही हैं। तो उंगलियां मेरी ऐसी मुड़ रही हैं, है ना। तो डायरेक्शन तो कॉन्सेंट्रिक सर्कल ही होगा, कंसेंट्रिक सर्कल ही होगा, लेकिन ये सर्कल कैसे घूम रहा है, ये सर्कल आपका ऐसे घूम रहा है, ठीक है। तो इसे आप क्या कहेंगे, क्लॉकवाइज कहेंगे कि नहीं? तो यहां मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न कॉन्सेंट्रिक सर्कल है, लेकिन वो भी क्लॉकवाइज में घूमते हुए। लेकिन यहां देखो, लगाओ right hand thumb rule, current के डायरेक्शन में अपने राइट हैंड का थंब, तो इस बार करंट ऊपर है, तो करंट के डायरेक्शन में मैंने राइट हैंड के थंब को रखा। अब इस बार मेरी जो उंगलियां हैं वो कैसे घूम रही हैं, वो ऐसे घूम रही हैं। ये ये आपका एंटी क्लॉकवाइज है, मतलब कॉन्सेंट्रिक सर्कल यहां भी बनेगा, क्योंकि आपको हमेशा याद रखना है कि करंट कैरिंग स्ट्रेट वायर का मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न दिखने में तो कॉन्सेंट्रिक सर्कल की तरह होगा, लेकिन ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल एंड क्लॉकवाइज में घूमेगा, तब कॉन्सेंट्रिक सर्कल क्लॉकवाइज होगा जब करंट आपका वर्टिकली डाउनवर्ड होगा। और यही करंट अगर वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में है तो ये जो कॉन्सेंट्रिक सर्कल होगा तब आपका एंटी क्लॉकवाइज होगा। क्या होगा? Anti clockwise. बात समझ में आ गई? हाँ आ गई। फिर ये भी ध्यान रखना है कि वायर से दूर जाओगे तो मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न जो होगा उसमें मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के बीच का गैप बढ़ता जाएगा। गैप बढ़ेगा इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ कम होती जाएगी। तो वायर से दूर जाने पर मैग्नेटिक फील्ड कमजोर हो रहा है, वायर के करीब आने पर मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग हो रहा है। करंट के बढ़ाने से मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग होगा, करंट के कम करने से मैग्नेटिक फील्ड कम होगा, और करंट के डायरेक्शन को रिवर्स करने से मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन भी रिवर्स हो जाएगा। ये आप साफ साफ देख पा रहे हैं। तो इतनी चीजें याद रखनी है, क्योंकि अब क्वेश्चन आ जाएगा कि मैंने कम करंट कैरिंग स्ट्रेट वायर के करीब मैंने कंपास की नीडल को रखा, और कंपास की नीडल को जब मैंने इस करंट कैरिंग वायर के करीब रखा तो अब मैंने कंपास की नीडल को दूर ले गए, पहले यहां रखा था, अब कंपास की नीडल को मैं दूर ले गया, तो क्या असर पड़ेगा इसके डिफ्लेक्शन पे। तो जब आपने यहां रखा था तो करीब रखा था वायर के, तो मैग्नेटिक फील्ड इस पोजीशन पे स्ट्रांग थी, लेकिन जब आपने कंपास को दूर ले गए तो करंट कैरिंग स्ट्रेट वायर से आप दूर ले जाने पर मैग्नेटिक फील्ड कमजोर हो गया, तो कंपास के नीडल पर डिफ्लेक्शन कम होगा, है ना। मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग है तो ज्यादा डिफ्लेक्शन, मैग्नेटिक फील्ड वीक है तो कम डिफ्लेक्शन, और वीक कहाँ होगा? दूर, तो डिफ्लेक्शन भी कम होगा। पास आओगे मैग्नेटिक फील्ड मजबूत होगा तो डिफ्लेक्शन भी ज्यादा होगा। ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। अगर आपसे कह दिया जाए कि मैंने इस करंट कैरिंग वायर का जो करंट है उसको मैंने डबल कर दिया, तो मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न पे क्या असर पड़ेगा? तो मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न स्ट्रांग हो जाएगा। करंट आपने आई की जगह टू आई कर दिया तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस भी क्या हो जाएंगी, पास पास आ जाएंगी, क्योंकि जितनी पास पास होंगी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस उतनी ज्यादा स्ट्रांग मैग्नेटिक फील्ड होगी, ठीक है। तो अब आपको अगर सर्कल के फॉर्म में दिखाना होगा तो कैसे दिखाएंगे? तो पहले जैसे आपने ऐसे बनाया था, अब आपको क्या करना होगा, अब आपको पास पास बनाना पड़ेगा।
इसमें और इसमें समझ में आ रहा है अंतर? इसमें गैप ज्यादा है, तो मैग्नेटिक फील्ड के बीच में गैप ज्यादा, तो इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड कमजोर है। और ये कमजोर इसलिए था क्योंकि करंट कम था। अब आपने करंट को आई से टू आई कर दिया तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का पैटर्न क्या हो गया, क्राउडेड हो गया, मतलब लाइंस पास पास आ जाएंगी और मैग्नेटिक फील्ड मजबूत हो जाएगा। तो इसे दिखाने के लिए आपको मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पास पास बनानी पड़ेंगी। बात समझ में आई? तो ये भी दिखाना है। तो मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग है, कैसे दिखाओगे? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को पास पास बनाना पड़ेगा। और मैग्नेटिक फील्ड कमजोर है तो कैसे दिखाओगे? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को दूर दूर बनाना पड़ेगा, यानी गैप बढ़ा दो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आता है आपका, ये आपका सर्कुलर जो कॉइल है, वह सर्कुलर लूप है, उसका मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न है, है ना। तो यहां आपको ध्यान देना है, यहां भी राइट हैंड थंब रूल लगेगा, लेकिन हर पॉइंट पे आपको लगाना पड़ेगा, हर पॉइंट पर, है ना, क्योंकि हर पॉइंट पे करंट का डायरेक्शन क्या हो रहा है, बदल रहा है। यहाँ करंट का डायरेक्शन जो था, जैसे करंट ऐसे गया तो यहाँ करंट का डायरेक्शन ऐसे है, यहाँ करंट का डायरेक्शन ऐसे है, यहाँ डायरेक्शन ऐसे है, तो हर पॉइंट पे करंट का डायरेक्शन बदल रहा है। तो हर पॉइंट पे अगर आप राइट हैंड थंब रूल लगाएंगे तो उसके वजह से आपको मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का पैटर्न कुछ ऐसा दिखेगा, है ना। लेकिन जैसे जैसे आप इस कॉइल के सेंटर की तरफ आएंगे, ये कॉइल का सेंटर है, तो ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो कर्व हैं वो स्ट्रेट होती जाएंगी और सेंटर पे बिल्कुल स्ट्रेट हो जाएगा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। ठीक है, तो ये आपका मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न है अब करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल। अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट ये है आपका सोलेनॉइड, और सोलेनॉइड के वजह से पैदा होने वाला मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न ये है। ठीक है, अब सोलेनॉइड कैसे बनता है आपको भी पता है कि सोलेनॉइड में बहुत सारे सर्कुलर कॉइल होते हैं जिसके वजह से उसका शेप सिलेंडर की तरह हो जाता है। अब इसमें करंट एंटर करेगा तो करंट एंटर करेगा तो करंट के डायरेक्शन के वजह से यहाँ एक मैग्नेटिक फील्ड पैदा होगा, और वो मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, सोलेनॉइड के अंदर तो यूनिफॉर्म होगा। क्यों? क्योंकि यूनिफॉर्म इसलिए होता है क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होती हैं, पैरेलल। ठीक है, लेकिन ये बाहर यूनिफॉर्म नहीं होगा, बाहर ये नॉर्थ से निकलेगा और साउथ पे टर्मिनेट हो जाएगा, ठीक वैसे ही जैसे बार मैग्नेट में होता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। इसीलिए सोलेनॉइड की कंपैरिजन बार मैग्नेट से की जाती है। तो ये क्वेश्चन आता है कि how can you say that magnetic field is similar to solenoid is similar to bar magnet, how can you compare. तो आपको क्या करना होगा, बार मैग्नेट और सोलेनॉइड दोनों का मैग्नेटिक फील्ड का डायग्राम बनाना पड़ेगा। ठीक है, और ये लिखना पड़ेगा, क्या लिखना पड़ेगा कि दोनों का मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का पैटर्न बिल्कुल सिमिलर है, तो हम कह सकते हैं कि solenoid behaves like a bar magnet. ठीक है, अब इस इधर आप देख पा रहे हो कि इधर नॉर्थ पोल बना हुआ है, और इधर साउथ पोल बना है। तो क्या जरूरी है हमेशा नॉर्थ पोल इधर ही बने? नहीं, कोई जरूरी नहीं है। ऐसा भी हो सकता है कि सोलेनॉइड में नॉर्थ पोल इधर बन जाए, साउथ पोल इधर बन जाए। ये डिपेंड करेगा करंट का क्या डायरेक्शन है। जैसे यहाँ अगर आप देखोगे तो यहाँ हर टर्न में करंट का डायरेक्शन नीचे की तरफ है, ऊपर से नीचे की तरफ। तो अपने राइट हैंड में जो फिंगर्स है उनको करंट के डायरेक्शन में रखो, ऊपर से नीचे की तरफ। जैसे मान लो ये पेन है, पेन के ऊपर मैंने वायर को लपेट दिया और हर टर्न में करंट नीचे की तरफ जा रहा है, तो करंट नीचे की तरफ जा रहा है तो नीचे की तरफ अपने राइट हैंड के फिंगर्स को रखोगे तो जो थंब है वो किधर बना मेरा, जिधर थंब बनेगा उधर ही नॉर्थ पोल होगा। मैं ऐसे भी तो कर सकता था कि हर टर्न में करंट ऊपर की तरफ आ रहा है, तो इस बार थंब ऐसे हो गया, तो जिधर थंब होगा उधर नॉर्थ पोल बनेगा। तो ये डिपेंड करता है कि बैटरी में आपने तार को बैटरी से कैसे जोड़ा है, ठीक है, बैटरी से जोड़ने का तरीका कैसा है आपका। तो दो ही ऑप्शन है, या तो जो करंट है वो ऊपर से नीचे जाए सोलेनॉइड में, है ना, तब इधर नॉर्थ पोल इधर साउथ पोल बन जाएगा। नहीं तो दूसरा ऑप्शन है कि सोलेनॉइड में जो करंट है वो क्या हो, वो ऐसे नीचे से ऊपर जाए, तो नॉर्थ पोल इधर साउथ पोल इधर, तो आपका इधर से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकलेंगी, इधर खत्म होंगी, लेकिन अंदर वो पैरेलल ही होंगी, और पैरेलल होती हैं तो इसीलिए सोलेनॉइड के अंदर मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म होता है। अब आपने देखा कि सोलेनॉइड के अंदर मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म होता है यानी सेम होता है। और क्यों सेम होता है? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पैरेलल होती हैं। अब इस मैग्नेटिक फील्ड का हम यूज कर लेते हैं क्या बनाने के लिए, किसी भी सॉफ्ट आयरन के मटेरियल को इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने के लिए। कैसे? बहुत आसान है, देख लो। सोलेनॉइड के अंदर जो खाली जगह है उसे कोर कहते हैं, जगह को, स्पेस को कोर कहते हैं। अब उस कोर में मैंने कोई आयरन, सॉफ्ट आयरन का मटेरियल डाल दिया, जैसे ये दिख रहा है, तो ये बाहर सोलेनॉइड, सोलेनॉइड के अंदर जो खाली जगह है वहां मैंने सॉफ्ट आयरन का एक मटेरियल डाल दिया। अब सोलेनॉइड के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इसे ताकत दे देगा, मैग्नेटिक फील्ड की ताकत दे देगा, तो अब ये भी मैग्नेटिक पावर में आ जाएगा, यानी इसके अंदर भी मैग्नेटिक शक्ति आ जाएगी और ये बन जाएगा एक मैग्नेट जिसे कहेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेट। क्योंकि ये टेम्परेरी मैग्नेट है, परमानेंट नहीं है। क्योंकि अगर इस रॉड को मैं बाहर निकाल लूं तो थोड़ी देर बाद इसकी मैग्नेटिक शक्ति गायब हो जाएगी।
है ना। यानी इसके अंदर मैग्नेटिक शक्ति तभी तक है जब तक ये सोलेनॉइड के अंदर है। तो यानी इसके पास मैग्नेटिक शक्तियां परमानेंट नहीं है, टेम्परेरी है। और ऐसे ही एक टेम्परेरी मैग्नेट को हम इलेक्ट्रोमैग्नेट कहते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो ये current carrying solenoid coil is used to magnetize steel rod inside it, जिसे हम इलेक्ट्रोमैग्नेट कह सकते हैं। तो ये उसका डायग्राम है, बनाने को आ सकता है। ठीक है, और ये जरूर है कि जब भी आप सोलेनॉइड बनाना तो सोलेनॉइड के वायर को बैटरी या सेल से जरूर कनेक्ट करना। देखो यहां जोड़ा है कि नहीं, यहां भी देखो बैटरी सेल से जोड़ा है कि नहीं। क्यों? क्योंकि भाई जब करंट फ्लो होगा तभी तो मैग्नेटिक फील्ड पैदा होगा, और मैग्नेटिक फील्ड पैदा होगा तो मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न नजर आएगा। कई बच्चे क्या करते हैं सोलेनॉइड में ऐसा करते हैं, मैं बता रहा हूं, सोलेनॉइड में ऐसे बनाया और ऐसे दिखा देंगे कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पैरेलल है अंदर और बाहर ये ऐसे जा रही हैं। तो ये गलत है ना बेटा। कैसे गलत है? अरे जब करंट आपने बैटरी दिखाया क्या? नहीं दिखाया। तो बैटरी नहीं दिखाया तो इस सोलेनॉइड में करंट कहां से फ्लो करेगा? तो आपको बैटरी से जोड़ना पड़ेगा सोलेनॉइड को, तब करंट इसमें फ्लो होता हुआ दिखेगा। ठीक है, और करंट के डायरेक्शन में अपने राइट हैंड की फिंगर्स को रखोगे तो जो जिधर थंब है उधर नॉर्थ पोल बनेगा। ठीक है, और उस वजह से नॉर्थ से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकलती हुई दिखाई देंगी और साउथ पे टर्मिनेट होती हुई दिखाई देंगी। बात समझ में आई? और अगर आपसे यही कहा जाए कि मैं बैटरी के पोलैरिटी को चेंज कर दूं, पोलैरिटी का मतलब जिधर प्लस है उधर माइनस हो जाए, तब क्या होगा बताओ? बताओ। Plus minus plus minus plus minus. अब अब बैटरी के करंट का जो डायरेक्शन है वो बदल गया। बैटरी के पोलैरिटी को चेंज किया तो करंट का डायरेक्शन बदल गया। पहले करंट ऐसे जा रहा था, अब करंट इधर से जाएगा। क्यों? क्योंकि करंट पॉजिटिव से निकलता है। तो यहाँ करंट का डायरेक्शन अब क्या हो जाएगा? नीचे से ऊपर की तरफ। और करंट का डायरेक्शन पलट गया तो नॉर्थ पोल पोलैरिटी भी चेंज हो जाएगी। तब नॉर्थ पोल इधर बनेगा, साउथ पोल इधर बनेगा। तो यानी अगर सोलेनॉइड में हम बैटरी का पोलैरिटी चेंज कर दें या करंट के डायरेक्शन को रिवर्स कर दें तो पोल भी रिवर्स हो जाएंगे, एक्सचेंज हो जाएंगे। ठीक है, बात समझ में आ गई। लेकिन बार मैग्नेट में ऐसा नहीं हो सकता। बार मैग्नेट के पोल अपनी जगह पे ही रहते हैं, पोलैरिटी चेंज नहीं हो सकती, क्योंकि बार मैग्नेट में कोई करंट थोड़ी है जिसके वजह से मैग्नेटिक फील्ड पैदा हो रहा है, वो तो अपने आप में मैग्नेट है। चलिए ठीक है, आगे चलते हैं नेक्स्ट।
अब देखिए, अब बात आती है करंट और मैग्नेटिक फील्ड जब आपस में मिलते हैं ना तो ये फोर्स लगाते हैं, और उसी को प्रूव करने का ये एक्सपेरिमेंट है। इस एक्सपेरिमेंट में क्या किया गया है, वायर की मदद से एक रॉड को लटकाया गया है स्टैंड से, और फिर ये जो वायर है उसको बैटरी से जोड़ दिया गया है। तो बैटरी से जोड़ने पर वायर में करंट फ्लो होगा, है ना, तो ये करंट फ्लो हुआ। अब करंट आया तो करंट इस रॉड में से भी फ्लो हो रहा है, तो इस बार करंट का डायरेक्शन क्या है, बी से ए, बी से ए करंट का डायरेक्शन है। तो ये रॉड, रॉड में करंट का डायरेक्शन बी से ए। अब रॉड जो है वो कुछ ऐसे पोजीशन में है, यानी ये जो मेरी फिंगर्स है ना, ये बार, ये जो मैग्नेट है उसके पोल है, यानी कुछ ऐसा है, ठीक है, यानी ऐसी पोजीशन है। तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन होता है नॉर्थ से साउथ की तरफ। तो ये नीचे से ऊपर की तरफ क्या हो गया, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन। और करंट का डायरेक्शन क्या है, बी से ए। तो ये ऐसा है, ये मान लो बी ये ए, तो बी से ए यानी आपकी तरफ करंट का डायरेक्शन और मेरी फिंगर्स मैग्नेटिक फील्ड को बता रही हैं, तो ये ऊपर की तरफ। तो अब आप क्या देख रहे हो कि करंट और मैग्नेटिक फील्ड 90 डिग्री है, है ना, ये 90 डिग्री बन रहा है। तो अब इस पे कंडक्टर पे फोर्स लगेगा और ये फोर्स निकालने का डायरेक्शन, फोर्स को निकालने का डायरेक्शन ही कौन सा रूल बताता है, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल। तो इस बार फोर्स लगेगा लेफ्ट डायरेक्शन में। कैसे, आप देख लो। अब आपको क्या करना है, अपने लेफ्ट हैंड का इस्तेमाल करना है। लेफ्ट हैंड के थंब, फोर फिंगर और मिडल फिंगर। तो फोर फिंगर को मैग्नेटिक फील्ड की तरफ रखना है, वो ऊपर है तो ये मैंने ऊपर रख दिया। करंट को, मिडल फिंगर को करंट के डायरेक्शन में रखना है, तो करंट का डायरेक्शन आपकी तरफ था तो ये मैंने आपकी तरफ कर दिया। ये देखो मिडल फिंगर आपकी तरफ, ये फोर फिंगर ऊपर मैग्नेटिक फील्ड की तरफ। तो ये देखो थंब क्या देगा, फोर्स का डायरेक्शन देगा। तो थंब किधर है, लेफ्ट साइड, तो फोर्स किधर लगा, लेफ्ट साइड लगा। अगर मैं यहाँ करंट के डायरेक्शन को बदल दूं तो फोर्स का डायरेक्शन भी रिवर्स हो जाएगा। करंट को मैं बी से ए नहीं ए से बी कर दूं तो फोर्स आपका लेफ्ट नहीं राइट हो जाएगा डायरेक्शन। यानी करंट के डायरेक्शन को रिवर्स करने पर फोर्स का डायरेक्शन रिवर्स हो जाएगा। मैग्नेटिक फील्ड को रिवर्स कर दूं, वो कैसे होगा, मैं पोल को इंटरचेंज कर दूं, साउथ नीचे नॉर्थ ऊपर, तो अब मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या हो जाएगा, नॉर्थ से साउथ यानी नीचे की तरफ। तो अगर मैं मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन को भी रिवर्स कर दूं तो भी फोर्स का डायरेक्शन रिवर्स हो जाएगा। तो जो फोर्स लेफ्ट लग रहा था वो राइट लगेगा। तो ये एक्सपेरिमेंट प्रूव करता है कि करंट और मैग्नेटिक फील्ड पर डिपेंडेंट है फोर्स, और ये फोर्स मैक्सिमम तब होगा जब करंट और मैग्नेटिक फील्ड आपस में 90 डिग्री होगा। तो रॉड में जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो मैक्सिमम होगा कब? जब फोर्स ज्यादा होगा। और वो कब ज्यादा होगा? जब करंट और मैग्नेटिक फील्ड आपस में परपेंडिकुलर होगा। तो इसी को प्रूव करने के लिए ये एक्टिविटी दिखाई गई है एनसीईआरटी में, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। तो ये कभी-कभी आता है कि design an activity to prove the prove the Fleming left hand rule या to prove the application of force on a conductor with the help of current and magnetic field. यानी कि जब जब करंट और मैग्नेटिक फील्ड होगा तो कंडक्टर पे जो फोर्स लगेगा, इस बात को दिखाने के लिए आप एक एक्टिविटी बनाओ। तो एक्टिविटी में आपको ये सब सारी डायग्राम बनाने पड़ेंगे और लिखने पड़ेंगे कि हमने एक वायर लिया, वायर से रॉड को लपेट दिया और फिर उस रॉड को स्टैंड से हम लटका दिया और रॉड के ऊपर और नीचे हमने एक हॉर्सशू मैग्नेट रखा। तो हमने ये देखा कि जो फोर्स लगा वो रॉड पे लगा क्योंकि यहाँ करंट और मैग्नेटिक फील्ड क्या था, परपेंडिकुलर। बात समझ में आ गई। और इसी फोर्स का डायरेक्शन बताने के लिए हमको इस्तेमाल करना होता है फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल। ठीक है, तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल में तीन चीजें हैं। थंब आपका फोर्स का डायरेक्शन देता है, फोर फिंगर मैग्नेटिक फील्ड का और मिडल फिंगर करंट का। ठीक है, ये हो गया आपका फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल। अब यहां करंट की जगह कभी-कभी पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल भी दे सकता है, जैसे अल्फा पार्टिकल, प्रोटॉन, पॉजिट्रॉन, हो सकता है निगेटिवली चार्ज पार्टिकल भी दे सकता है। तो अगर आपको पार्टिकल दिया है तो अगर वो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है तो जो जिस डायरेक्शन में पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल जा रहा है उसी डायरेक्शन को आप करंट का डायरेक्शन ले लेना। लेकिन अगर निगेटिवली चार्ज पार्टिकल जैसे इलेक्ट्रॉन है, वो जिस डायरेक्शन में जा रहा है उसका अपोजिट डायरेक्शन करंट का लेना, तब जाकर आपका क्वेश्चन सॉल्व होगा, तब आपका फोर्स निकलेगा। तो जरूरी नहीं हर बार क्वेश्चन में करंट ही दिया रहे, कई बार पॉजिटिवली चार्ज या निगेटिवली चार्ज पार्टिकल भी दे सकता है। तो अगर पार्टिकल दिया हो, चार्ज पार्टिकल और करंट का डायरेक्शन कैसे निकालना हो, बहुत सिंपल है। जिस डायरेक्शन में पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल जा रहा है वही डायरेक्शन करंट का होगा, लेकिन जिस डायरेक्शन में निगेटिवली चार्ज पार्टिकल जैसे कि इलेक्ट्रॉन जा रहा है तो उसके अपोजिट डायरेक्शन करंट का होगा। ठीक है, तो करंट का डायरेक्शन मिल गया, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन मिल गया और फोर्स का डायरेक्शन आप इस फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल से निकाल लेंगे। ठीक है, फिर लास्ट में आता है ये डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट का डायग्राम। तो हमारे घरों में जो बिजली आती है वो मेंस की सप्लाई से आती है और मेंस में दो तार होते हैं, लाइव वायर और न्यूट्रल वायर। लाइव और न्यूट्रल वायर के बीच में ही जो पोटेंशियल है वो 220 वोल्ट होता है।
है ना। तो यानी कि हमारे घर में टीवी, एसी, फ्रिज जहां भी कनेक्शन जोड़ा गया है वहां हमेशा दो तार से जोड़ा गया है। एक तार और है, अभी चर्चा करेंगे, लेकिन दो तार मेन है, लाइव वायर और न्यूट्रल वायर। तो हमने मान लो बल्ब, बल्ब का एक हिस्सा लाइव वायर से जोड़ दिया, दूसरा हिस्सा न्यूट्रल वायर से। तो लाइव और न्यूट्रल वायर के बीच में बल्ब आ गया। जैसे मान लेते हैं यहां बल्ब है, तो कनेक्शन हुआ, हाँ कनेक्शन हुआ, डिफरेंस कितना आया पोटेंशियल का, 220 वोल्ट, है ना। तो पोटेंशियल में डिफरेंस के कारण उस बल्ब से क्या फ्लो होगा, करंट, और जब बल्ब से करंट फ्लो होगा तो करंट ग्लो करेगा। और हम घरों में पैरेलल कनेक्शन करते हैं तो हर अप्लायंस को सेम पोटेंशियल मिलेगा 220 का, ठीक है। और ऐसे अप्लायंस जिनकी बॉडी मेटेलिक है, तो मेटेलिक बॉडी के कारण हो सकता है कि कहीं उस अप्लायंस का जो वायर है वो बॉडी के टच में आए, तो करंट हो सकता है कि उसके बॉडी में आ जाए और हम छुएंगे तो हमको करंट लग जाएगा। तो इसीलिए हम क्या करते हैं कि ऐसे अप्लायंस में एक और वायर का यूज करते हैं। ऐसे वायर से, मतलब ऐसे अप्लायंस से बचने के लिए, इलेक्ट्रिक शॉक से बचने के लिए हम अर्थ वायर भी यूज करते हैं। तो ये ग्रीन कलर का आपका अर्थ वायर है। तो जैसे ही हम, जैसे मान लो फ्रिज है, फ्रिज का प्लग लगाएंगे तो फ्रिज का प्लग तीन, थ्री पिन होता है, तो जिसमें जो ऊपर वाला पिन होता है वो लंबा होता है, तो सबसे पहले सॉकेट में वो जाएगा, अगर वो जाएगा तो फ्रिज के बॉडी में जो करंट है वो सारा करंट यहां से होते हुए live wire, sorry earth wire और अर्थ वायर से जमीन के नीचे चला जाएगा और फिर हमें शॉक नहीं लगेगा, ठीक है। तो ये काम है, सेफ्टी का काम है अर्थ वायर का, ठीक है। लीकेज करंट को धरती के नीचे पहुंचा देना और हमारे बॉडी में नहीं जाएगा करंट तो हमको झटका नहीं लगेगा। तो ये कॉमन डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट का डायग्राम है। और यहाँ लाइव और न्यूट्रल वायर के बीच में आप देख पा रहे हो कि 220 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस, फिर यहाँ इलेक्ट्रिसिटी फ्यूज, फ्यूज के बाद यहाँ मीटर लगा हुआ है और फिर डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स है। तो फ्यूज का काम भी पूछा जाता है, ठीक है। फ्यूज का काम क्या है, हाई करंट को रोकना घर में आने से, ताकि हमारे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस खराब ना हो। तो ये ऐसे मटेरियल का बना होता है जिसका रेजिस्टेंस हाई होता है और मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है, है ना। क्लियर। चलिए, तो ये थे आपके physics के सारे इंपॉर्टेंट डायग्राम। I think आपको सारे डायग्राम मैंने एक्सप्लेन कर दिए हैं, आपको समझ में आ गया है, आपका एक बढ़िया रिवीजन हो गया है। अब आपको क्वेश्चन आएगा तो आप आराम से क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे। तो मिलते हैं आपको लाइव सेशन में, है ना। आप वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो इसके बाद भी लाइव सेशन चलने वाले हैं। और physics का तो डायग्राम वाला ये सेशन आ गया, बायो के कंप्लीट डायग्राम का भी सेशन आएगा, तो उसको ज़रूर देखिएगा। तो thank you so much, board exam के लिए बेस्ट ऑफ लक।